Hello friends, this is Pawan Chaudhary, welcome to Physics Wallah. MPPSC prelims 2024 के लिए कई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हम लोग आगाज़ में पढ़ चुके हैं और इस लेक्चर में हम लोग जो डिस्कस करेंगे वो एक तरह से अगर देखा जाए तो ये gond dynasty का दूसरा लेक्चर है, खैर कोई सीरीज़ नहीं है। तो लास्ट लेक्चर में हमने जो बात की थी अबाउट the Garha Mandla state के बारे में, गढ़ा कटंगा स्टेट के बारे में, आज हम लोग जो दूसरे तीन जो गोंड स्टेट हैं, खैरला, देवगढ़ और मकड़ई, इन तीन गोंड स्टेट्स के बारे में इस लेक्चर में हम लोग आपको डिस्कस करने वाले हैं। तो हमने लास्ट लेक्चर में बताया भी था आपको कि मध्य प्रदेश में चार इंपॉर्टेंट गोंड स्टेट हुआ करते थे। वन is the गढ़ा कटंगा या गढ़ा मंडला, जो हमने लास्ट लेक्चर में देखा, यहाँ पर रानी दुर्गावती का गढ़ा मंडला हुआ करता था। उसके अलावा एक और स्टेट था खैरला, एक स्टेट था देवगढ़ और एक स्टेट था मकड़ी। तो इस प्रकार से चार महत्वपूर्ण गोंड स्टेट थे। तो एक स्टेट तो हम लास्ट लेक्चर में पढ़ चुके हैं। इस लेक्चर में हम लोग ये बाकी जो बचे हुए स्टेट हैं, खेरला, देवगढ़ और है ना आपका मकड़ी, तो तीन स्टेट हम लोग पढ़ने वाले हैं। इनकी लोकेशन मैं आपको बता देता हूँ। खेरला स्टेट आज अभी के समय का जो बैतूल जिला है, तो बैतूल जिले में आपको लोकेटेड है। देवगढ़ अगर देखेंगे तो Deogarh was established in Chhindwara जो जिला है, छिंदवाड़ा जिला में एक जगह है, उस जगह का नाम है हर्रई, हर्रई कहा जाता है। तो हर्रई के अंदर इसकी स्टार्टिंग यहाँ पर आपको हुई। और मकड़ी स्टेट जो है अभी के समय का जो हरदा जिले है, हरदा और आसपास का जिला, मतलब नर्मदा के आसपास का क्षेत्र, उस क्षेत्र के अंदर ये मकड़ी स्टेट हुआ करता था। तो गोंड बताया था, जबलपुर, दमोह, सागर वगैरह, वो पूरा एरिया देवगढ़ के गोंड यहाँ पर वो स्पेशली आपके गढ़ा मंडला के गोंड थे। खेरला के गोंड आपके बैतूल के आसपास के रीजन में, देवगढ़ के गोंड छिंदवाड़ा के हरई से इनकी शुरुआत हुई और बाद में जाके इनका जो इम्पोर्टेंट कैपिटल है, बाद में जाके इनकी कैपिटल जो है वो नागपुर यहाँ पे हुई। तो later they transfer their capital Nagpur. और औरंगज़ेब और मतलब शाहजहाँ, औरंगज़ेब वगैरह उनके साथ में बड़े लेवल पे इनकी बैटल्स या बाकी चीज़ें यहाँ पर आपको चलती रही। चलिए सबसे पहले बात करते हैं देवगढ़ स्टेट के बारे में। देवगढ़ लिखें या D E O G A R H लिखें, एक ही बात है, है ना, स्पेलिंग आप दोनों लिख सकते हैं, देव देव दोनों स्पेलिंग आपको है। अब देखो इसका विकास कहाँ हुआ, तो इसको अगर देखा जाए तो जो गढ़ामंडला स्टेट हमने आपको देखा था, उसी गढ़ामंडला स्टेट से या जो गढ़ामंडला राज्य था, उस गढ़ामंडला राज्य से ही इसकी उत्पत्ति आपको होती है। एक बैटल मैंने आपको बताई थी लास्ट लेक्चर में, उसका नाम था बैटल ऑफ नरई। कब हुई थी? पंद्रह सौ चौंसठ में, फिफ्टीन सिक्सटी फोर में वो बैटल आपको हुआ था। एंड आफ्टर that battle जो गोंड रानी दुर्गावती हैं उनकी मृत्यु हो गई थी। उसके बाद प्रेम नारायण वगैरह उनका शासन आपको रहा, लेकिन वहां से जो गोंड स्टेट था वो डिक्लाइन हो गया और वहीं से एक और नया राज्य यहाँ पर आपको निकला जिसको कहा गया देवगढ़। तो उन्हीं के डायनेस्टी के लोग जो थे उन्होंने बाद में जाके छिंदवाड़ा और आसपास के एरिया को कैप्चर करके एक नए देवगढ़ राज्य की, एक नए देवगढ़ स्टेट का एस्टैब्लिशमेंट आपको किया। तो एक तरह से देखा जाए तो गढ़ा मंडला स्टेट से ही देवगढ़ राज्य की उत्पत्ति पंद्रह सौ चौंसठ के बाद आपको होती है। पहला राजा कौन था? Tuloba was the first king.
1578 से 1580। फिर एक राजा हुआ जाटबा, दलशाह, कोकशाह, केसरी शाह, गोरखशाह या कोकशाह, इस्माइल यार खान, दीदर खान, महिपाल शाह, नेकनाम खान, चांद सुल्तान खान, उसके बाद वली शाह वगैरह। ये कई सारे लीडर्स आपको रहे, कई सारे अलग अलग छोटे छोटे राजा आपको रहे। क्या सर सभी राजा पढ़ना है? नहीं, बस बेसिक चीज़ें इनके बारे में आपको देखना है, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है। भले स्लाइड में आपको डिटेल में दे दूंगा, लेकिन बेसिक स्टोरी बता दूंगा, बेसिक नाम आपको याद है ना। जैसे क्वेश्चन आएगा एग्जाम में कि देवगढ़ राज्य के पहले राजा कौन थे, was the first king of the Gond, Deogarh Gond, तो याद रखना Tuloba was the first king. अंतिम राजा के बारे में कोई ज़्यादा ऐसे एग्जैक्ट पुख्ता जानकारी जो है वो हमको आपको नहीं मिलती। तो एक समय पे ये देवगढ़ राज्य का मैप हुआ करता था, ऊपर जो है नर्मदा नदी बहरी, मतलब नर्मदा के दक्षिण में यहाँ पर था। तो याद क्वेश्चन आएगा कहाँ पर लोकेटेड है, तो नर्मदा के दक्षिण में आपको है। तो अभी के समय का ये देवगढ़ आपको हो गया, ठीक है, छिंदवाड़ा के आसपास। फिर सिवनी हो गया, नागपुर है, भंडारा है, लांजी है, बालाघाट है। भंडारा मतलब अभी के समय का जो आ, जो महाराष्ट्र है वहाँ पर एक जगह है भंडारा, तो भंडारा, लांजी, बालाघाट है ना, बैनगंगा रिवर, तो बैनगंगा और नर्मदा के बीच में जो पूरा एरिया है ये एक समय पे पूरा आपका जो देवगढ़, जब अपने पीक पे देवगढ़ था तो ये पूरा एरिया यहाँ पर आपको हुआ करता था, ठीक है। चलिए अब सबसे पहले बात यहाँ पर आपको करें तो किसने एस्टैब्लिश किया, तुलुबा नाम के राजा थे, उन्होंने आपको एस्टैब्लिश किया। और पूरी स्टोरी मैं आपको बता चुका हूँ कि जब गोंड, जब अकबर का गोंड पर हमला हुआ उस समय जो स्टेट डिवाइड हुआ वहां से एक तरह से देखा जाए तो देवगढ़ स्टेट या देवगढ़ राज्य जो है उसका विकास यहाँ पे होता है। तो एक तरीके से प्रेम नारायण उन्होंने अपना गोंड स्टेट अलग कर लिया और यहाँ से देवगढ़ के जो तुलोबा वगैरह थे उन्होंने सेपरेटली शासन करना, अलग शासन करना आपको शुरू कर दिया। अब इनके बारे में जानकारी हमको, अब कैपिटल मैंने आपको बताई कि पहले इनकी कैपिटल हुआ करती थी हरियागढ़ या हरई नाम की जगह पे, उसके बाद इनकी कैपिटल गई देवगढ़ और देवगढ़ के बाद इनकी कैपिटल गई अभी के समय के महाराष्ट्र के अंदर जो नागपुर है उस नागपुर में। तो एक तरह से देखा जाए तो हरियागढ़, देवगढ़ और उसके बाद आपको नागपुर। तो शुरुआती इनकी जो राजधानी थी वो हरियागढ़ थी, जो अभी के समय के छिंदवाड़ा में है। अभी उनके छोटे मोटे जो किले हैं, किलों के जो अवशेष हैं, वो अवशेष अभी भी हमको उस एरिया के अंदर यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अब उसके बारे में हमको जानकारी कहाँ से, इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिली देवगढ़ राज्य के बारे में, तो उसका जो सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स है वो इंपॉर्टेंट सोर्स है आईना अकबरी। क्योंकि अगर हम लोग जो गड़ा मंडला हमने जब देखा था तो गड़ा मंडला में भी हमने देखा था कि उस समय पर जो अबुल फजल था, अबुल फजल ने जो आईना अकबरी लिखी थी, तो the Ain Akbari was one of the most important source, उसका एक महत्वपूर्ण जो स्रोत है, महत्वपूर्ण स्रोत हुआ करता था, क्योंकि उसने गड़ा कटंगा के बारे में पूरे स्टेट्स हैं, क्योंकि उस समय की जो भी अकबर की पॉलिटिक्स थी उसके बारे में आईना अकबरी ने लिखा था और वही चीज़ उन्होंने देवगढ़ के बारे में भी पता चली, ठीक है। उसके अलावा फिफ्टीन एटीन सिक्सटी फोर का ब्रिटिश अधिकारी का एक डॉक्यूमेंट आपको मिलता है और साथ में अब्दुल हमीद नाम लाहौरी नाम का एक राइटर था, उसकी किताब थी, उसका नाम था बादशाह नामा। तो उस बादशाह नामा किताब से भी हमको इनके बारे में जो जानकारी है वो जानकारी आपको मिलती है। जैसे मैं आपको बताया था कि आईन अकबरी के अंदर जो बावन गढ़ हैं आपके संग्राम शाह के, वो बावन गढ़ वहाँ पर आपको बताए थे। तो उन बावन गढ़ों के अलावा आपके टोटल जो सत्तावन पैलेसेस हुआ करते थे उनमें से कुछ एरिया जो है वो देवगढ़ राज्य के हुआ करते। तो आईन अकबरी और बादशाहनामा दो ऐसे इंपॉर्टेंट सोर्स हमको इनके बारे में यहाँ पर आपको या इन राज्यों के बारे में आपको मिलते हैं। अब जैसे वो जो गोंड थे, कौन से आपके गढ़ा मंडला वाले गोंड, तो वो लोग बोलते थे कि हम लोग जो है रावण के वंशज हैं या पुलस्त्य ऋषि के वंशज आपको है। उसी प्रकार से जो देवगढ़ के गोंड हैं ये लोग आपको मानते थे कि महाभारत में एक आपने नाम सुना होगा, उनका नाम था विचित्र वीर्य। तो विचित्र वीर्य महाभारत के टाइम पर हुआ करते थे, तो उनकी डायनेस्टी के अंदर चौपनवे राजा हैं। तो they themselves consider as from the lineage of the जो महाभारत की जो लाइनेज थी, कुरुवंश की जो लाइनेज थी, उस वंश या उस परंपरा से अपने आप को मानते हैं। लेकिन तमाम गोंड एक ही थे, उसमें ऐसा कुछ आपको नहीं है। बट ये मानते हैं विचित्र वीर्य या बोल सकते हैं कि उस समय के जो राजा थे उनका वंशज अपने आप को यहाँ पर आपको मानते हैं। ठीक है, तो पहला राजा कौन हुआ? पहला राजा हुआ उसका नाम था जाटबा। 1580 से लेकर 1620, 1564 में युद्ध हुआ। उसके बाद इन्होंने धीरे धीरे करके अपना पूरा एरिया यहाँ पे बनाया, हरियागढ़ वाला एरिया उन्होंने कैप्चर करके अपना शासन यहाँ पर आपको एस्टैब्लिश किया। और उसके बाद एक ब्रिटिश, एक मुगल अधिकारी था, उसका नाम था मोहम्मद जमान। तो मोहम्मद जमान जो है उसने एक बड़ी सेना लेके इनके ऊपर आपको हमला किया और उसके बाद इन्होंने जमान के साथ ट्रीटी कर ली कि भाई हम आपको एनुअल टैक्स आपको देंगे, आप हम पे हमला मत करो। तो इस तरीके से उनके बीच की जो संधि है वो संधि यहाँ पर आपको हो गई। किसने की? मोहम्मद जमान ने संधि आपको की। कौन था? मुगल अधिकारी यहाँ पर आपको था। उसके बाद इन्होंने अपना खुद का एक कॉपर काइन आपको बनवाया, उसके ऊपर लिखा था श्री राजा जाटबा प्रतिराज। तो श्री राजा जाटबा प्रतिराज, ये एक तरीके से उन्होंने अपने सिक्कों पे कॉपर के सिक्के, तो कॉपर के सिक्के या आपके तांबे के सिक्के आपको जारी किए। क्वेश्चन आएगा किस गोंड राजा ने तांबे के सिक्के जारी किए, तो जाटबा ने यहाँ पर आपको जारी किए। और उसके बाद इन्होंने अपना जो कैपिटल है वो हरियागढ़ से लेके देवगढ़ में कैपिटल आपको शिफ्ट किया। तो बहुत इनिशियल कैपिटल हरियागढ़ में बनाई और वहां से इन्होंने कैपिटल आपको शिफ्ट किया। ठीक है, तो ये आपके राजा हुए, उनका नाम था जाटबा। जाटबा के बाद अगले राजा हुए, उनका नाम था दलशाह, है ना। जाटबा के तीन बेटे हुए, दलशाह, दुर्गा शाह और कोकशाह, जिसमें से दलशाह जो है, दलशाह को उन्होंने यहाँ पर आपको जो राजा है वो राजा के रूप में आपको अपॉइंट यहाँ पर आपको किया और इसने आसपास के एरिया के अंदर प्रॉपर मैनेजमेंट आपको किया। अब इसके कंटेम्प्रेरी एक और राजा थे जिनका नाम था प्रेम नारायण या प्रेम शाह। ये कौन थे? गढ़ा मंडला वाला जो गोंड राजा था उनके कंटेम्प्रेरी यहाँ पर आपको थे, क्योंकि क्वेश्चन आपको आएगा कि भाई जो प्रेम नारायण है या बोल सकते हैं कि जो गोंड राजा है प्रेम नारायण, इनके कंटेम्प्रेरी कौन सा था? तो इनके कंटेम्प्रेरी यहाँ पर दलशाह नाम का जो राजा था वो इनके कंटेम्प्रेरी या इनके समकालीन हुआ करता था। अब इनकी लोकेशन आप देखोगे एकदम छिंदवाड़ा, बैतूल, नागपुर वाला एरिया यहाँ पर आपको हो गया। उसके नीचे जैसे ही हम लोग यहाँ पर आपको आएंगे तो उसके नीचे वाले एरिया में यहाँ पर आपके जो बहमनीज है उन बहमनीज लोगों का आपको शासन था। और उस समय पे ये जो 1630 1640 की बात यहाँ पर आपको हो रही है, तो उस समय पे मुगलों का जो बहमनी वाला पूरा जो बोल सकते हैं मुगलों का जो डेक्कन कैंपेन है वो डेक्कन कैंपेन बड़े लेवल पे चल रहा था। एंड इन that case जो डेक्कन है तो ये लोग मुगल लगातार डेक्कन पे भी हमला कर रहे थे। औरंगजेब एज अ as a prince of the Mughal empire या शाहजहां का जो बेटा था औरंगजेब, तो एज ए प्रिंस के रूप में कई सारे अटैक उसने इसके एरिया पे आपको किए। तो 1636 और आसपास के समय पे जो गोलकोंडा बीजापुर वगैरह उसके अंदर जो मुगल अटैक आपको हो रहे थे गोलकोंडा पे बीजापुर पे, तो उसके कारण जो मुगल थे वो नागपुर और आसपास का भंडारा वगैरह अमरावती हो गया, इसी रीजन के आसपास यहाँ पर आपको थे। और उसके कारण जो औरंगजेब की जो नज़र है वो गोंड राज्य पे भी पड़ी कि भाई इनसे भी बड़ा टैक्स, उनसे भी बड़ा जो कर है वो हम लोग वसूल कर सकते हैं। और जब भी कर वसूल हो करना होता तो औरंगजेब या शाहजहाँ जो है अपनी सेना भेज के इनके ऊपर हमला करके इनसे बड़े लेवल पर जो टैक्स है वो टैक्स यहाँ पर आपको वसूल करते हैं। उसी तरीके से शाहजहाँ का कमांडर था, उसका नाम था खानो दौरान, तो उसने तकरीबन सोलह सौ चौवालीस में सिक्सटीन फोर्टी फोर में deogarh के ऊपर आपको अटैक किया। जैसे अभी मैंने आपको बताया ना, ये मैप दिखाया था, तो ये जो मैप है, अब यहाँ पर नीचे जो है यहाँ पर बहमनी राजाओं का शासन है, बहमनी जो गोलकोंडा बीजापुर वगैरह उनका शासन है, और बाकी एरिया मुगल का। तो मुगल लगातार बहमनीज पे हमला करने के लिए इसी एरिया के आसपास स्टेशन होते थे, तो आराम से वो deogarh पे हमला करके, चाहे deogarh हो गए, गढ़ामंडला हो गया, या मतलब बाकी भी जो makdai वगैरह हो गए, उनके ऊपर भी लगातार उन्होंने हमले किए और लगातार हमला करके उनसे भी लगातार जो कर है, लगातार जो टैक्स है, वो टैक्स मुगलों ने यहाँ पर आपको वसूल किया था। इस तरह से एक इंपॉर्टेंट जो हमला है वो खानों दौरान ने यहाँ पर आपको किया था, ठीक है। उसके बाद इनके ऊपर पहला मुगल आपको हमला हुआ। सबसे पहले मुगलों ने नागपुर जो इनका शहर था, तो ये क्या हो गया, ठीक है, तो सबसे पहले जो मुगल हैं उन्होंने, ये हटेगा नहीं यार अब शायद, चलिए कोई बात नहीं। तो सबसे पहले मुगलों ने नागपुर के ऊपर आपको हमला किया और नागपुर पे जब हमला किया तो उस समय पे आपका जो सिकंदर खान और राजा अली खान, ये दोनों जो सैनिक थे, तो दो सिकंदर खान और राजा अली खान, इन दोनों, राजा जय सिंह सॉरी, इन लोगों ने मिलके इनके ऊपर आपको हमला किया और हमला करके इनसे तकरीबन उन्होंने आपका पचास हज़ार रुपया इनसे जीता और पचास हज़ार रुपये के साथ सेवेंटी एलिफेंट, सत्तर हाथी, सत्तर हाथी इनसे जीते। क्योंकि देखो उस इनके ऊपर हमला करने का रीज़न यहाँ पर आपको ये था क्योंकि इस एरिया में पूरा जो गोंड स्टेट हो गया, स्पेशली खेरला हो गया, deogarh वगैरह हो गया, यहाँ पर एलिफेंट की जो ब्रीडिंग है ना, जानवरों की ब्रीडिंग, स्पेशली हाथियों की ब्रीडिंग आपको होती थी। ये लोग उस समय हाथियों का व्यापार आपको करते थे, तो बड़े लेवल पे जो एलिफेंट ब्रीडिंग है वो एलिफेंट ब्रीडिंग यहाँ पर आपको होती थी। Due to the elephant breeding यहाँ पे मुगल्स हो गए, बहमनीज हो गए, आगे हम लोग देखेंगे कि खैरला जो स्टेट है उसके ऊपर जो मालवा का जो सुल्तान हुआ करता उस समय होशंग शाह, वो भी इन रीजंस पे आपको पहले की बात, मतलब वो भी हमला करता था, होशंग शाह वगैरह भी हमला करते थे ओनली फॉर द एलिफेंट, हाथियों के लिए। तो ये हाथियों के लिए पूरा जो गोंड स्टेट है ये जाना जाता था। सेवेंटी एलिफेंट जो है उनको वहां पर आपको मिलते हैं। उसके बाद अगले राजा हुए, उनका नाम था केसर शाह या जाटबा सेकंड के नाम से भी आपको जाना जाता है। क्या सर इनके टेन्योर वगैरह याद करना, कोई टेन्योर याद करने की जरूरत नहीं, पता होना चाहिए कि केसर शाह नाम का राजा था जिसको जाटबा सेकंड भी कहा जाता है। जैसे क्वेश्चन आएगा एग्जाम में कि जाटपा द्वितीय का वास्तविक नाम क्या था, तो वास्तविक नाम आपका केसर, केसर शाह यहाँ पर आपको था। या क्वेश्चन आएगा केसरी सिंह कहाँ के राजा थे या जाटपा द्वितीय कहाँ के राजा थे, तो डायरेक्टली क्वेश्चन आपको आता है।
इनके टाइम पर भी, केसर शाह के टाइम पर भी मुगलों ने यहाँ पर आपको हमला किया और उस हमले में केसर सिंह जो है उस वॉर के अंदर, उस युद्ध के अंदर आपको मारे गए। तो ये ऐसे पहले गोंड राजा थे या पहले ऐसे देवगढ़ के राजा थे जो मुगलों के साथ युद्ध अभियान में इनकी यहाँ पर आपको मृत्यु यहाँ पर आपको हो गई। तो याद रखना केसर शाह जो है या केसर सिंह जो है उनकी यहाँ पर आपको मृत्यु हो जाती है। उसके बाद अगले राजा बने, उनका नाम था गोरख शाह। इनको कोकशाह सेकंड के नाम से भी यहाँ पर आपको जाना जाता है। इनके टाइम पर अगेन औरंगजेब ने हमला किया। अब ये लोग करते क्या थे कि ये लोग जब भी हमला होता था तो ये हमला होता जब टैक्स दे देते, उसके बाद ये मुगलों को टैक्स नहीं देते, क्योंकि Mughals were busy in Deccan campaign, Gulbarga वगैरह पे, तो मुगलों को कहाँ याद रहेगा कि टैक्स लेना है। लेकिन जब भी मुगलों को याद आता था कि अच्छा इन्होंने चार साल से टैक्स नहीं दिया, तो सेना भेज के मुगल हमला आपको करवा देते थे। तो इसी तरह का एक हमला जो है वो कोकशाह या जो गोरक्षनाथ है उनके टाइम पर आपको हुआ। इस बार सेना लेके गए राजा जयसिंह, सवाई जयसिंह जिनको बोलते हैं, जो औरंगजेब के बड़े इंपॉर्टेंट सेनापति थे, साथ में आपके जयपुर के या आमेर के राजा भी आपको थे। और इस युद्ध के अंदर जो राजा छत्रसाल हैं, छत्रसाल भी इनके साथ में आपको थे। छत्रसाल कौन? पन्ना के जो राजा छत्रसाल हैं वो छत्रसाल भी इनके साथ इस कैंपेन के अंदर यहाँ पर आपको गए और इन्होंने मिलकर गोरखशाह के टाइम पर गोरखशाह के ऊपर आपको हमला किया और बदले में गोरखशाह जो हैं उनने तीन लाख रुपए का टैक्स यहाँ पर आपको दिया और बाद में बोला कि भाई अठारह रुपये जो अठारह लाख रुपए जो फाइन है वो फाइन भी मैं पे कर दूंगा और कुछ हाथी भी उन्होंने आपको दिया। तो हर दो तीन साल में हमला होता, मुगल बहुत सारा धन लूट के इन लोगों से वापस आ जाते हैं। क्या सर ये अठारह लाख रुपए, तीन लाख रुपए सब याद रखना है? बिल्कुल याद नहीं रखना है, बट पता होना चाहिए कि ऐसा कुछ आपको हुआ था, मुगल किस तरह से इनको लूटते थे। सिर्फ इंफॉर्मेशन के लिए ये चीजें यहाँ पर आपको दी गई हैं, ठीक है। उसके बाद जब इनकी यहाँ पर आपको डेथ हुई तो उसके बाद औरंगजेब ने पूरा एरिया एक तरीके से आपको कैप्चर कर लिया। औरंगजेब ने इस पूरे राज्य को अपने आप कंट्रोल में आपको कर लिया। अब औरंगजेब ने कंडीशन रखी कि जब गोरक्षनाथ की यहाँ पर आपको डेथ हुई या गोरखशाह की जब डेथ हुई, उसके बाद जिसको भी राजा बनना है उसको इस्लाम धर्म एक्सेप्ट आपको करना पड़ेगा, उसको इस्लाम धर्म यहाँ पर आपको मानना पड़ेगा। तो न चाहते हुए भी देवगढ़ के जो राजा थे, क्योंकि जो गोरखनाथ थे उनके दो बेटे हुए और दोनों बेटों को इसने प्रेशराइज किया औरंगजेब ने कि इनको मुस्लिम धर्म अडॉप्ट करना पड़ेगा। और गोरखनाथ के जो दोनों बेटे हैं, गोरखनाथ के दोनों बेटे हैं, इन्होंने मुस्लिम धर्म अडॉप्ट किया और इन्होंने अपना नाम रखा इस्लाम इस्माइल इस्माइल यार खान और दीदर खान। इनका एक्चुअल नाम क्या था, हिंदू नाम क्या था वो तो नहीं पता चलता है, लेकिन इस्माइल यार खान और दीदर खान दो नाम इन्होंने आपको मतलब धर्म कन्वर्ट आपको किया। और उसके बाद औरंगजेब ने इस्माइल यार खान जो है उसको यहाँ का अगला राजा जो है अपॉइंट आपको किया। अभी तक वो हिंदू नाम थे, अब अचानक से नाम आपको मुस्लिम नाम मिले। क्यों? क्योंकि औरंगजेब ने इनको कन्वर्ट कर दिया। 1669 से लेकर 1680 तक इस्माइल यार खान का यहाँ पर आपको साम्राज्य आपको रहा। और इसके टाइम पर कई सारे अटैक्स आसपास में, जैसे एक चंदा करके एक जगह है, चांदा स्टेट है, चांदा।
चांदा। तो चांदा करके एक और स्टेट है अभी के समय के नागपुर के पास में, वहाँ का या जो गढ़ा का राजा था, तो इन्होंने लगातार इनके ऊपर आपको हमले करते गए, इनके बड़े एरियाज वो लोग यहाँ पर आपको जीतते गए। तो क्वेश्चन आएगा कि देवगढ़ का पहला राजा जो धर्म मुस्लिम धर्म में कन्वर्ट हुआ इस्लाम यार खान, इस्माइल यार खान, या पहला गोंड राजा जो इस्लाम में कन्वर्ट आपको हुआ तो इस्माइल यार खान। पुरानी किताबों में कहा जाता है कि भाई छिंदवाड़ा का जो गोंड राजा था वो मुस्लिम धर्म में कन्वर्ट आपको हो गया, तो ये वही छिंदवाड़ा का गोंड राजा था जो मुस्लिम धर्म में कन्वर्ट हुआ। Actually he was the king of the Deogarh. उसके बाद जो दूसरा भाई था दीदर खान, तो पहले तो इस्माइल यार खान को बनाया, उसके बाद जो दीदर खान है, दीदर खान को यहाँ पर 1680 में आपको बनाया गया, सोलह सौ सिक्सटीन एटी में। अब औरंगजेब यहाँ पर आपको शासन कर रहा है, है ना, the rule was of the Aurangzeb. तो औरंगजेब यहाँ का आपको राजा यहाँ पर आपको है, और इसके टाइम पर एक बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति इनके साम्राज्य में आपको आए, उनका नाम था महाप्रभु प्राणनाथ। कौन थे ये? ये प्रणामी संप्रदाय के संत थे, और ये चाहते थे कि औरंगजेब के खिलाफ, औरंगजेब के अगेंस्ट एक बहुत बड़ी आर्मी, एक बड़ी सेना बनाई जाए, और वो बड़ी सेना मिलके जो है औरंगजेब को डिफीट कर, जितने भी हिंदू राजा थे उनके कंबाइन आर्मी आपको बनाया जाए। तो महाप्रभु जो प्राणनाथ हैं उन्होंने ये पूरी कोशिश की प्रणामी संप्रदाय की, लेकिन ऐसा कोई सक्सेस आपको नहीं हो पाया। तो दीदर खान के टाइम पर महाप्रभु प्राणनाथ जो हैं वो देवगढ़ राज्य के अंदर यहाँ पर आपको आए थे। उसके बाद अगले राजा बने, उनका नाम था महपति शाह, या इनको बख्त बुलंद यहाँ पर आपको कहा गया। अब इनके टाइम पर वही कंडीशन आपको आई कि भाई आपको इस्लाम अडॉप्ट करना पड़ेगा। तो पहले जो महपति शाह थे, तो पहले तो इस्माइल इस्माइल यार खान, दीदर खान, तो जो महपति शाह थे, ही सेड कि मुझे इस्लाम एक्सेप्ट नहीं करना, लेकिन जब औरंगजेब ने प्रेशर बनाया और ये हुआ कि अब सत्ता कैसे भी करके काबिज आपको होना है, तो इन that case जो महपति शाह जो है उन्होंने बख्त बुलंद नाम अपना चेंज किया और बख्त बुलंद के नाम से मुस्लिम धर्म एक्सेप्ट किया, और मुस्लिम धर्म एक्सेप्ट करके अपना धर्म परिवर्तन करके यहाँ के आपको राजा बने। और इनके टाइम पर देवगढ़ जो राज्य है इसका नाम चेंज होके इस्लामगढ़ भी यहाँ पर आपको कर दिया। तो औरंगजेब ने बोला कि ठीक है तुम इस्लाम एक्सेप्ट करते हो तो ठीक है तुम अपना नाम भी चेंज कर लो, स्टेट का नाम भी चेंज कर लो। तो जो गोंड देवगढ़ स्टेट था, देवगढ़ का नाम चेंज होके इस्लामगढ़ यहाँ पर आपको हो गया। और औरंगजेब ने इनसे खुश होके तीन चीज़ें उनको यहाँ पर आपको दी। एक खिलात दिया। खिलात क्या होता है? रॉयल रॉब होता है, जो राजा वगैरह पहनते हैं ना, बड़ा सा रॉब होता है, बड़ा सा एक कपड़ा आपको होता है, उसको कहा जाता है रॉब। तो बड़ा सा रॉब उनको यहाँ पे दिया, बड़ा सा एक वो कपड़ा दिया पहना जो राजा वगैरह पहनते उसको खिलात कहा जाता है। तो खिलात दिया, एक मिरर यहाँ पर आपको दिया और एक घोड़ा यहाँ पे दिया। तो तीन इनाम उन्होंने उनको यहाँ पर आपको दिया और उनके शासन में वो औरंगजेब के अधीन यहाँ पर जो शासन है, शासन करना आपको शुरू किया। खैर औरंगजेब के खिलाफ अंडर शासन करना एक बहुत बड़ा मुश्किल आपको काम था, तो बख्त बुलंद का नाम यहाँ पर आपको याद यहाँ पर आपको रखिएगा, ठीक है। उसके बाद ये हो गया। उसके बाद और भी राजा वगैरह हुए, उसके बारे में कोई इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ें ज़्यादा यहाँ पर आपको काम की नहीं है। तो यहाँ पर दो चार जो इंपॉर्टेंट राजा थे इन राजाओं के बारे में याद रखिएगा। ये कहाँ के राजा थे? ये देवगढ़ के गोंड राजा थे। उसी प्रकार से एक और गोंड स्टेट था, इस स्टेट को बोला गया खेरला। खेरला आज के टाइम पर कहाँ है? आज के टाइम पर जो बैतूल डिस्ट्रिक्ट है, तो बैतूल डिस्ट्रिक्ट के अंदर आपको लोकेटेड है। तो बैतूल और आसपास का जो पूरा एरिया है उस एरिया के अंदर खेरला राज्य जो है, खेरला राज्य हुआ करता था। एक तरह से सतपुड़ा विंध्याचल की जो सीरीज़ है उस सीरीज़ के बीच में आपको हुआ करता था। अब इनके बारे में हमको जानकारी कहाँ से आपको मिलती है, तो इनके बारे में एक मुकुंदराज स्वामी नाम के एक राइटर थे, उनकी एक किताब थी, उसका नाम था Vivek Sindhu. The book is called the Vivek Sindhu. तो विवेक सिंधु जो किताब है उनमें इनके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन, पूरी इस साम्राज्य के बारे में जानकारी आपको दी गई है। उसके अलावा एक और राइटर हुए, उनका नाम था फरिश्ता। तो फरिश्ता ने तारीख फरिश्ता करके एक इंपॉर्टेंट किताब लिखी, that's called the Tawarikh ए फरिश्ता या तारीख ए फरिश्ता करके किताब लिखी थी। उस किताब के अंदर उन्होंने आपके जो खेरला स्टेट है उस खेरला स्टेट के बारे में जानकारी यहाँ पर आपको दी थी। अब इस डायनेस्टी का जो पहला इंपॉर्टेंट राजा, फर्स्ट इंपॉर्टेंट राजा था, उसका नाम था नरसिंह राय। तो तकरीबन अब इनको दो चीज़ें यहाँ पर आपको कही जाती हैं। तो इनका जो नरसिंह राय जो थे, ये बेसिकली कहा जाता है कि जब संग्राम शाह वगैरह का जो शासन था, संग्राम शाह के टाइम पर संग्राम शाह ने इनको पूरा एरिया यहाँ पर आपको दे दिया कि तुम लोग यहीं पर आपको शासन करो। अब इनके साथ में दो तीन चीज़ें हैं। अगर मैं इनकी लोकेशन बताऊं तो मैप मेरे पास नहीं है एमपी का, लेकिन फिर भी मैं आपको एज्यूम करवा देता हूँ कि ये बैतूल वाले रीजन में है, बैतूल हो गया है ना, बैतूल और आसपास का रीजन। इसके ऊपर आप देखोगे तो इसके ऊपर आपने पढ़ा होगा कि पहले मालवा मालवा सल्तनत है, है ना, आपके मांडू के अंदर, उसके नीचे निमाड़ के अंदर फारूकी डायनेस्टी है। तो इनकी जो बॉर्डर है वो लगती थी फारूकी राजाओं के साथ में। तो एक तरफ इनका जो बॉर्डर है फारूकी राजाओं के साथ लगता था, इस तरफ वाला जो बॉर्डर है वो मालवा के साथ आपको लगता था, मालवा सल्तनत के साथ में लगता था। नीचे यहाँ पर जो बहमनी है, नीचे यहाँ पर बहमनी राजा आपको थे। तो बहमनी, फारूकी और मालवा, इन तीनों के बीच में जो खेरला स्टेट है, खेरला स्टेट फंसा हुआ था। और सबसे important animal breeding, elephant breeding, हाथियों की जो ब्रीडिंग है, हाथियों की ब्रीडिंग का सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपको ये केंद्र यहाँ पर आपको हुआ करता था। तो इसके समय पे जो आपके जो फारूकी राजा थे, निमाड़ के जो राजा थे, उनका नाम था मलिक रज़ा फारूकी। तो उन्होंने एक तरीके से इस एरिया को अपने कंट्रोल में लेने की आपको कोशिश की, या जो खानदेश उन्होंने बनाया उस खानदेश के अंदर नरसिंह राय का एरिया जो है उसको लेने की कोशिश यहाँ पर आपको की। और उसके बाद इन्होंने जो है दक्कन के अंदर एक जगह है महूर करके, तो महूर और आसपास का जो एरिया है वो उन्होंने कैप्चर यहाँ पे कर लिया, अपने कंट्रोल में यहाँ पर आपको कर लिया। तो लगातार उनकी जो नसीर खान वगैरह जो भी फारूकी राजा हैं उनके साथ में लगातार इनका संघर्ष आपको चलता रहा। और बाद में उन्होंने फारूकी राजाओं से दोस्ती करके, ट्रीटी करके अपने राज्य के अंदर जो स्टैब्लिशमेंट या अपने राज्य के अंदर एक तरीके से जो शांति है वो शांति स्थापित आपको की। खैर शांति ज़्यादा समय तक आपको रहने वाली नहीं थी। क्यों नहीं रहने वाली थी? क्योंकि इनके स्टेट के ऊपर लगातार हमले हो रहे थे ना, जो नरसिंह राय थे।
नरसिंह राय थे, तो नरसिंह राय के ऊपर लगातार, he was contemporary of Hoshang Shah Ghori. तो जो मालवा के राजा थे होशंग शाह गौरी, वो होशंग शाह लगातार इनके ऊपर आपको हमला करते थे, ठीक है। अब उसका रीज़न ये था कि होशंग शाह ने अगर इनका एरिया कैप्चर कर लिया तो वहाँ से होशंग शाह जो है नीचे जो बहमनी है उन नीचे बहमनीज तक आपको पहुँच सकते हैं, वहाँ पर कैप्चर कर सकते हैं। तो इनके ऊपर तकरीबन तीन बार होशंग शाह ने आपको हमला किया। हर बार हमले में होशंग शाह ने, क्योंकि होशंग शाह बड़े आपको राजा थे, हर बार नरसिंह राय जो है, नरसिंह राय को उन्होंने पराजित किया। बहुत सारा पैसा हो गया, हाथी वगैरह जो है वो लेके होशंग शाह आपको जाते थे। और तीन बार जब होशंग शाह का हमला हुआ, तीनों बार ये चीज़ें हुई कि जब भी होशंग शाह जो है वो खेरला के ऊपर हमला करने आते और मालवा के ऊपर जो गुजरात के राजा थे ना उस समय बहादुर शाह, मुजफ्फर शाह वगैरह हो गए, बहादुर शाह नहीं मुजफ्फर शाह, तो मुजफ्फर शाह वगैरह जो मालवा गुजरात के राजा थे वो मालवा पे, उनको पता चल जाता है कि ये भाई नीचे युद्ध लड़ने गया है, ये ये deogarh युद्ध, ये खैरला युद्ध लड़ने गया है, तो वो वहाँ के राजा जो हैं वो इन पे हमला करते। तो इस प्रकार से इनके ऊपर लगातार जो अटैक है, लगातार जब भी ये नीचे आता इनके ऊपर आपको हमला आपको हो जाता। अल्टीमेटली यहाँ पर ये हुआ, तो नरसिंह राय के साथ उनका तीन बार यहाँ पर जो वॉर है, तीन बार उनका युद्ध यहाँ पर आपको हुआ। होशंग शाह ने कई बार इनके राज्य के ऊपर आपको हमला हुआ। और उसके बाद नरसिंह राय का जो बेटा था उसका नाम था कोक शाह। तो जो तीसरा युद्ध था उस तीसरे युद्ध के अंदर नरसिंह राय की यहाँ पर आपको मृत्यु हो गई। और उसके बाद नरसिंह राय का जो बेटा है कोक शाह, वो राजा बना, वो भी औरंगजेब के अधीन या होशंग शाह के जो अधीन है उनके अधीन रहा। खैर बाद में जाके बहमनीज, क्योंकि इनके ऊपर ये तो हमला कर ही रहे थे, कौन, होशंग शाह, साथ में इनके ऊपर बहमनी भी हमला कर रहे थे। और एक समय पर होशंग शाह और बहमनी की एक संधि हुई और उस संधि के अंतर्गत होशंग शाह जो है या जो बहमनी राज्य है, तो बहमनी राज्य ने होशंग, ये जो पूरा एरिया था इसको होशंग शाह का जो क्षेत्र है, होशंग शाह का क्षेत्र एक्सेप्ट कर लिया कि this region belong to the Hoshang Shah. तो एक तरीके से उनके बीच में जो संघर्ष चल रहा था वो संघर्ष यहाँ पर आपको खत्म यहाँ पर आपको हो गया है ना। और एक समय पे इसने इल्चीपुर और आसपास का रीजन है, कहाँ पर है, महाराष्ट्र में इल्चीपुर है, वहां तक इसने अपना साम्राज्य आपको स्थापित किया। तो जो होशंग शाह के आक्रमण में, इनके अटैक में इनकी जो मृत्यु है आपके नरसिंह राय की, नरसिंह राय की यहाँ पर आपको मृत्यु हो गई। तो ये एक इंपॉर्टेंट किंग है, उनको याद रखना। उसके बाद उनका जो बेटा है कौशल राय, मैंने शायद कोकशाह बोल दिया, सॉरी सॉरी ये कौशल राय है, कौशल राय, सॉरी कई बार एक जैसे नाम में कंफ्यूजन हो जाता है, कौशल राय। तो कौशल राय नाम का राजा था जिसने बाद में यहाँ पर आपको साम्राज्य किया। तो इनके बारे में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको याद रखेगा। चलिए, उसका तीसरा जो इंपॉर्टेंट स्टेट हुआ वो हो गया मकड़ई स्टेट, मकड़ई राज्य। इसके बारे में बहुत कम जानकारी मिलती है, कहाँ पर है ये, ये अभी के समय के हरदा जिले के अंदर एक छोटी सी जगह है मकड़ई, अभी भी मकड़ई नाम की जगह है, उस मकड़ई नाम की जगह के ऊपर आपको लोकेटेड यहाँ पर आपको है ना, हरदा जिले के अंदर आपको नर्मदा के किनारे आपको लोकेटेड है। अब इनके इंपॉर्टेंट सोर्सेज क्या क्या है, बहुत ही लिमिटेड सोर्स यहाँ पर आपको मिलते हैं। एक इंपॉर्टेंट सोर्स मिलता है कि मैंने आपको पढ़ाया था पंद्रह सौ चौंसठ में जब बैटल ऑफ नरई हुआ दुर्गावती के साथ में और अकबर की सेना का। उसके बाद अकबर और जो अगला जो गोंड राजा बना चंद्र शाह, इनके बीच में एक ट्रिटी हुई, उनके बीच में एक संधि हुई और उस संधि के अंतर्गत चंद्र शाह जो है इसने अपने जो टेन फोर्ट थे, दस किले थे, तो दस किले अकबर को आपको दे दिए। उस ट्रिटी के अंदर मकड़ी स्टेट का जो नाम है वो नाम यहाँ पर आपको लिखा हुआ था। उसके अलावा जो एक अंग्रेज अधिकारी थे कर्नल स्लीमन, तो कर्नल स्लीमन ने जो संग्राम शाह राजा था, गोंड का सबसे बड़ा राजा था संग्राम शाह, तो संग्राम शाह के जो बावन गढ़ थे, फिफ्टी टू गढ़ थे, उन बावन गढ़ों में से एक गढ़ जो है वो आपका आ, मकड़ी हुआ करता। तो बावन गढ़ थे, उसमें से एक गढ़ यहाँ पर था। तो यहाँ पर उन्होंने मकड़ी स्टेट के बारे में जो जानकारी है वो जानकारी लिखी, वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको लिखी कि भाई इनका साम्राज्य आपको था। तो ऐसे दो इंपॉर्टेंट जो सोर्सेज हैं, ऐसे दो इंपॉर्टेंट सोर्सेज हमको इनके बारे में यहाँ पर आपको मिलते हैं, इनके बारे में आपको जानकारी यहाँ पर आपको मिलती है। अब इस डायनेस्टी का फाउंडर कौन था, तो यहाँ पर करकट राय या महाराज सिंह, दोनों नाम आपको मिलते हैं। तो करकट राय या Maharaj Singh, he was the first king, पहले राजा यहाँ पर हुए। पहली इनकी राजधानी कौन सी हुई, तो इनकी शुरुआती राजधानी जो थी उसका नाम था कालीभीत, और कालीभीत से इनकी जो राजधानी है, एक राजा हुए उनका नाम था मकरंद शाह, उनके टाइम पर इन्होंने कैपिटल जो है मकड़ी के अंदर यहाँ पर आपको शिफ्ट की। क्वेश्चन आएगा एग्जाम में कि किस राजा के टाइम पर कैपिटल शिफ्ट हुआ, तो मकरंद शाह के टाइम पर कैपिटल जो है वो आपके कालीभीत से लेके आपके आ, आ, आपका जो मकड़ी है, मकड़ी के अंदर यहाँ पर आपको शिफ्ट यहाँ पर आपको हुआ। चलिए उसके बाद अगले राजा हुए, उनका नाम था भीमसेन सेकंड, और इसको जो हैदराबाद के निज़ाम थे उन्होंने हथियार राव का जो टाइटल है, हथियार राव नाम का टाइटल आपको दिया था। सर इतना फैक्चुअल क्यों है? क्योंकि इनके बारे में बहुत ही फैक्चुअल इंफॉर्मेशन आपको, सॉरी सॉरी इनके बारे में सॉरी है ना, इनके बीच में बहुत ही फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन मिलती है। जो भी इन्फॉर्मेशन है बहुत मुश्किल से जगह जगह से इन्फॉर्मेशन मैं आपको कलेक्ट करके यहाँ पर आपको लेके आया हूँ। तो हथियार राव का जो टाइटल है वो भीम सिंह सेकंड को हैदराबाद के निज़ाम ने आपको दिया। 1720 में फतेह शाह के, फतेह शाह नाम के एक राजा यहाँ पे हुए, जिन्होंने जो आपका हैदराबाद के जो राजा थे निज़ामुल मुल्क आसफजई, उनके साथ में कई सारे बैटल, कई सारे युद्ध यहाँ पर आपको लड़े। उसके बाद सेवनटीन फोर्टीज़ में, 1740 में पूरा जो ये नीचे वाला एरिया था, मालवा हो गया, इस पूरे रीजन पे आपको पता ही होगा कि मराठों का शासन आपको हो गया, मराठों का रूल आपको हो गया। जब मराठों का रूल इस शासन में, इस एरिया में आपको हुआ, उस समय पे जो पेशवा जो बाजीराव थे, तो पेशवा बाजीराव ने यहाँ पर भुस्तुके करके एक मराठी फैमिली हुआ करती थी, ये एरिया उनको ट्रांसफ़र कर दिया। तो एक तरह से देखा जाए तो मकड़ी स्टेट का राज्य आपको उन्होंने कमज़ोर कर दिया। और हरदा और आसपास क्या, क्योंकि हंडिया नाम की एक जगह है हरदा के पास में, हंडिया जो है एक समय पे मुगल परगना हुआ, मुगल स्टेट हुआ कर, परगना हुआ करता था, तो हंडिया वॉज वेरी इंपॉर्टेंट, तो हरदा हंडिया कहा जाता है। तो उस हंडिया में उन्होंने भुस्तुके फैमिली को अपॉइंट कर दिया, जिसके कारण मकड़ी स्टेट जो है, मकड़ी स्टेट यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आपको कमज़ोर हो गया। तो उनको अपना आधा एरिया जो है वो भुस्तुके फैमिली को यहाँ पर आपको देना पड़ा। खैर कुछ टाइम बाद फिर जब पानीपत का जो बैटल हुआ 1761 थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हुआ, तो तीसरे पानीपत के युद्ध के समय पे धारा सिंह नाम का एक जो राजा था वो राजा यहाँ पे हुआ। और उस समय धारा सिंह नाम के राजा ने मकड़ी के अंदर जो, या बोल सकते हैं कि आपके हंडिया के अंदर जो मराठा अधिकारी होता था उसको, क्योंकि थर्ड बैटल ऑफ पानीपत के बाद मराठा कमजोर हो गए, मराठा वीक हो गए, तो उसके बाद उन्होंने वहाँ पर जो मराठा व्यक्ति था, है ना, उसको वहाँ का जो आमील था, अधिकारी था, उसको हटा के पूरा एरिया उसने आपको कैप्चर कर लिया। लेकिन प्रॉब्लम अभी ख़त्म नहीं हुई, क्योंकि इनके ऊपर लगातार यहाँ पे जो गोसाई लोग हैं उन गोसाई लोगों का हमला हुआ। तो गोसाई एक तरीके से यहाँ पर एक जाति आपको हुआ करती थी, उनका बेसिक काम था पूजा पाठ वगैरह करना, वर्शिप वगैरह करना। They call the गोसाईज या गोस्वामीज कहा जाता है उनको, not the Goswami Tulsidas, गोसाई या गोस्वामी कहा जाता है। तो गोसाई जो लोग हैं, गोसाई ब्राह्मण्स हैं, उनकी एक सेना ने इनके ऊपर आपको हमला किया। और उस समय पे मकड़ी स्टेट की रानी रानी हुआ करती थी, उनका नाम था रानी खंडा। तो रानी खंडा के ऊपर आपको हमला हुआ और रानी खंडा जो है उन्होंने दो बार ऐसे हमले हुए और दोनों बैटल में रानी खंडा जो है उन्होंने गोसाई लोगों को यहाँ पर आपको डिफीट कर दिया। फिर आगे जाके 1800 के आसपास उदय शाह नाम के जो राजा हैं उनका शासन आपको हुआ और इनके टाइम पर इनके साम्राज्य पे लगातार जो पिंडारीज हैं, क्योंकि 1800 के आसपास पिंडारी का बड़ा आक्रमण होता था, चाहे होलकर हो, चाहे सिंधिया हो, चाहे मालवा हो, तो उस समय जो पिंडारीज हैं उन पिंडारीज का लगातार जो है वो हमला इनके स्टेट या इनके राज्य पे यहाँ पर आपको हुआ। ठीक है, जब मराठा कमजोर हो गए तो मराठा के कमजोर होने के बाद मकड़ी स्टेट जो है ये अंग्रेजों के कैप्चर में आपको आ गया। ऐसा कहा जाता है कि ब्रिटिशर्स के टाइम पर ब्रिटिशर्स को पता ही नहीं था कि जंगल में ऐसा कोई साम्राज्य आपको चल रहा है। तो एक ब्रिटिश अधिकारी ऐसे ही मतलब सर्वे वगैरह करने के लिए जंगल में आया, वहाँ पर देखा कि यहाँ पे तो एक अच्छी खासी डायनेस्टी बनी है, अच्छा खासा राज्य बना हुआ है। Then he inform the governor general कि ऐसा ऐसा करके यहाँ पर आपको है, और उसके बाद उन्होंने अपना एजेंट यहाँ पर भेजा और यहाँ से टैक्स वगैरह वसूल करना अंग्रेजों ने यहाँ पर आपको शुरू यहाँ पर आपको किया। उसके बाद 1864 में लॉर्ड कैनिंग जो है, तो लॉर्ड कैनिंग का जो समय आया, तो लॉर्ड कैनिंग के टाइम पर जब सत्तावन की बैटल वगैरह आपको हो गई, उसके बाद यहाँ पर देवी सिंह नाम के एक राजा हुए और देवी सिंह जो है, देवी सिंह को ये एडॉप्टेड सन था, दत्तक पुत्र था, तो दत्तक पुत्र को एक रा, राजा के रूप में एक्सेप्ट किया, क्योंकि उस समय अंग्रेज दत्तक पुत्र को एक्सेप्ट नहीं करते थे। उसके बाद 1902 के आसपास यहाँ पे एक राजा हुए, उनका नाम था लच्छू शाह। तो उन्होंने मकड़ी के अंदर जो एग्रीकल्चर कॉलेज है उस एग्रीकल्चर कॉलेज को एस्टैब्लिश किया। फिर एक राजा जो छत्रसाल है, तो राजा छत्रसाल हुए 1911 में। एक राजा छत्रसाल यहाँ पर भी, एक छत्रसाल हमने देखा था कहाँ पे, आपके पन्ना में हुआ करते थे, एक छत्रसाल यहाँ पर भी आपको थे और इनको दिल्ली दरबार में 1911 में जब दिल्ली दरबार हुआ वहाँ पर इन्होंने पार्टिसिपेट किया। फिर अगले राजा हुए, उनका नाम था दृगपाल सिंह, जो राजकुमार कॉलेज जो रायपुर है वहाँ पर पढ़ाई, मतलब पढ़े लिखे यहाँ पर आपको राजा थे, वहाँ पर उनका एजुकेशन आपको हुआ। उसके बाद जो जो दृगपाल शाह थे, तो दृगपाल शाह जब स्कूल में पढ़ते थे तो उनके टीचर थे, उनका नाम था सादत अली खान। जब रायपुर में पढ़ते थे तो उनके पिता थे सादत अली खान, और यही सादत अली खान का जो बेटा है बाद में जाके इनके बेटे का नाम था याया खान, जो आज़ादी के बाद पाकिस्तान का गव पाकिस्तान का सेना का प्रमुख बना।
और उसके बाद पाकिस्तान का जो प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट का वहाँ बना, मतलब टिक्का खान के बाद याया खान पाकिस्तान के मिलिट्री प्रेसिडेंट आपको बने। तो later he was the president of Pakistan, ठीक है। तो वो सादत अली खान जो है वो इनके दरबार में आप इनके टीचर थे और बाद में इन्होंने जो राजा थे दृगपाल सिंह, इन्होंने उनको अपने राज्य में अपना जो दीवान है वो दीवान भी अपॉइंट किया। और याया खान का जो बचपन है वो मकड़ी और आसपास का जो एरिया है इस एरिया के अंदर यहाँ पर आपको बीतता है, ठीक है। उसके बाद 1933 तक ये सब चीज़ें चलती रही और इस साम्राज्य का जो आखिरी राजा हुआ उस आखिरी राजा का नाम था टोडर शाह। तो Todar Shah was the last king. Makdai state को भारत सरकार के साथ में या यूनियन ऑफ इंडिया में मर्ज किया। Later it become the part of the Madhya Bharat. तो छोटी सी इंफॉर्मेशन मकड़ी स्टेट में है, तो जनरली हम लोग गोंड स्टेट ही पढ़ते हैं, लेकिन उसके अलावा हमने तीनों देवगढ़, मकड़ी और आपका खैरला, तीनों जो दूसरे स्टेट हैं वो स्टेट भी हमने आपको पढ़ लिए। चलिए, तो इस लेक्चर में इतना ही। होमवर्क में आपको क्या करना है, सबसे पहले जितने भी इंपॉर्टेंट किंग्स हैं उन इंपॉर्टेंट किंग्स की एक लिस्ट बनाना है और उनकी जो भी इंपॉर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन है, आईएमपी इन्फॉर्मेशन है, उन इन्फॉर्मेशन को एक बार लिख के यहाँ पर आपको याद आपको कर लीजिए। चलिए, इस लेक्चर में इतना ही। I hope you like the lecture. Thank you.